नालो हाई नमस्कार दोस्तों मैं लाल जी यादम आप सब्सक्राइब करते हुआ अपनी यूटूब चैनल में अपने आपको आपको बाशा करते हैं अच्छे हैं विस नाइबी साही है मैं दोस्तों मैं आपको देखने हैं मैं आपको ऐसे अस्थान पर लेकर आया हूँ जहां पर साथिका सब्सक्राइब करते हैं जो पीछे नस के प्राबलम होती है जो जैसे लगता है मतलब कुछ आदमी इंसान चल नहीं पाता है बहुत तकलीफ होती है उसी का इलाज होता है और हिलाज भी अद्भुत तरीके से होता है सायद आप लोगों कहीं देखा ही नहीं होगा इस रखंडा आप लोग समझते हैं जिसे हम लोग अपनी बहांसा में उसको नर्गत बहुते हैं इसकी हो क्या बोलते है चैनी अकलमन बना के जो हम उस्याई से लिखते थे उसी से वह मार के जारते हैं तो हाँ मार के जिखाते सब से पहले से इसकानल अस्थान कि क्रिपा है बाबाक उपर एंग आप तकली वी वारो दोस्तों तो आईये आप लोगों को में दिखाता हूँ सहीद भूबा करास्थवान है और यहीं पे उन्हीं पर बाबा को बताते हैं। और लोग से गया है बहुत से बाबा सब्सक्राइब कर दिया। सरकंडे दौरा मार के हैं तो हम भी यहां आए हैं अपने माता जी को लेके उनको यह तकलीफ है तो फिलालाईयां उपके दिखाते हैं बने देए मेरे वीडियो में और आपको बताएंगे भी यह कहां पर है इस अस्थान पर यह देखिए मेरा माता जी क्या देंडेस मार के जहां रहे हैं इसी तरह देखिए डंडेस मार के जारा जाता है है अगया अगया ओवाम कर दोस्तों इसी तरह मार के डंडे द्वारा जारते हैं और लोगों का ठीप हो जाता है तो जिसको भी परिसानी दिकत हो जो भी आकर अगर आप साटी का जो है अगर जर्वाना चाहते हैं वो यह है गाजी पूर जिले में दुल्लापूर दुल्लापूर से उत्तर साइड में है ताल वित्तर डिल्ला नाम से प्रसिद गाउं है वहीं पर हैं आपको मीर जायेंगे और आके आप लोग यहां पर अपना इलाज करवा सकते हैं बाबाजी के दवार देखिए अभी तो मतलब सुबह है थंड का मौसम इसलिए बहुत काफी लोग नहीं आये तो यहां भीड लगी रहती है उन्यक्तर समझेक नम्मर लगाना पड़ता है लोगों को समझेक भीडी होती है बट अभी ल मौसम है उपर से समझी रहे हैं कि धान उनकी कटाई चल रही है तो इसके लिए लोग अभी नहीं आए हैं लेकिन जैसे जैसे धूप होते जाएगी और लोग सुबह सुबह काम करके खाली होंगे तो फिर यहां आते रहेंगे तो यहां सेयद बबाबा का स्थान है कि नहीं इंगा बरदान है एक तरह से समझी बाबा कि तो बाबा इसलिए मतलब यहां लोगों को मतलब बहुत से लोग यहां के ठीक हुए हैं तक आप लोग भी आना चाहते हैं या तो डुलापूर से अगर उधर से आरे दुलापूर होके आए या तो बिर्नो साइट से आ रहे हैं तो बड़ा गाव मोड़ पड़ता है वहां से उतर के यह बाइक द्वारा ही आएंगे क्योंकि पैदल आने लाइक नहीं है में रोड जो बिर्णो और आजमगडवाला है उस रोड से दूरी है करीब पांच शे क्रिमीटर दूरी है वहां से तो पैदल तो आप नहीं आप आएंगे इसलिए यहां ज्यादा से ज्यादा आप लोग अगर आएं तो अपनी खुद की गाड़ी से आएंगे तभी आप आएंगे नहीं तो फिर दिक्कत होगा आप लोगों को इसके लिए तो अगर जिस भाई को भी यह दिक्कत हो उनके घर परिवार में दिक्कत हो वो एक बार और से हां आएं और बाबा द्वारा जरवा के जाएं और देखें कि नहीं हां सच में सही होता है कि नहीं होता है तो जिस भाई को भी आना है वो आईए और कैसी लगी यह जानकारी प्लिस कमेंट करके बताईएगा हमें तो तक लिए बाई बाई